एक गाउं में रीता नाम की एक औरत थी वह अपने बेटे के साथ रहती थी वह बहुत ही गरीब थी रीता हमेशा कुछ काम करने के लिए सुचा करती थी तभी एक दिन रीता का बेटा रीता से कहता है माँ आप इतना अच्छा डोसा बना लेती हो अगर हम डोसे को बना कर बाजार में बेचें तो हमें अच्छा फाइदा होगा दूसरे दिन से रीता अपने बेटे की बाद मान कर बाजार में डोसा बना कर बेचने लगती है इस काम में रीता का बेटा भी उसकी मदद करता है और पहले ही दिन उसकी दुकान पे ग्राकों की भीड लगने लगती है लोगों को रीता का डोसा बहुत पसंद आता है और दीरे दीरे उसके ग्राक और भी ज़्यादा बढ़ने लगते है और कुछ दिनों बाद रीता उनी पैसों से एक दुकान खरीद लेती है और उसी में डोसा बना कर बेचने लगती है रिता और उसका बेटा दोनों ही डोसे की ओनलाइन डिलिवरी करने लगते हैं वीडियो अच्छ लगी हो तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें, सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ठैंक्स पर वाचिंग